एक बार लंदन में डारलिन परिवार रहता था। लड़के ने अपनी परचाई खो दी। तो अगली रात वह फिर वापस आ गया। वेंडी उठी और उसे फर्ष पर रोते हुए देखा। तुम कौन हो और क्यों रो रहे हो। वेंडी ने पूछा। मेरा नाम पेटर पैन है। मैं दुखी हूँ क्योंकि मेरी परचाई भी मुझ पर नहीं टिकती लड़के ने उत्तर दिया। वेंडी ने उसकी परचाई उठाई और उसे अपने पैरों पर सिल लिया। पीटर खुश हुआ। जल्द ही उसने बच्चों से दोस्ती कर ली। वेंडी ने पीटर के साथ कई कहानिया साजह की जो उसकी माने उन्हें बताई थी। पीटर ने उन्हें कमरे में उड़ाया। एक दिन पीटर ने वेंडी को अपने घर निवरलैंड में आमंत्रित किया। पीटर ने कहा मैं वहाँ अपनी परी टिंकर बेल के साथ रहता हूँ वेंडी इस शर्थ पर सहमत हुई कि उसके भाई भी साथ आएंगे उसके परी मित्र टिंकर बेल ने कुछ जादूई पाउडर लिया और तीनों पर छिड़क दिया तब बच्चे उड़ने में सक्षम हुए वे पीटर पैन के साथ नेवरलैंड की ओर उड़ गए नेवरलैंड पहुचने पर पीटर उन्हें जंगल में अपने घर ले गया उन्होंने उन्हें खोय हुए बच्चों से मिलवाया जो उनके और टिंकर बेल के साथ रहते थे और उनकी देख भाल करते थे उन्होंने नेवरलैंड में बहुत अच्छा समय बिताया एक शाम जब वे द्वीब की खोज कर रहे थे पीटर पैन ने सभी को चेतागनी दी और कहा छिप जाओ समुदरी लुटेरों ने भारतिय राजकुमारी टाइगर लिली का अभरण कर लिया था पीटर राजकुमारी को बचाना चाहता था तो कैप्टन हुक जैसी आवाज में समुदरी डाकु उपर चिल लाया उसे तुरंट जाने दो उसे तुरंट जाने दो मेरे वहाँ आने से पहले ऐसा करो नहीं तो मैं तुम में से सभी को पानी में फेंक दूगा समुधरी डाकू डर गए और उन्होंने तुरंत राजकुमारी को रिहा कर दिया पीटर ने दूसरों को सुरक्षा की और अग्रसर किया फिर उसने उन्हें अपने सभी कारनामों के बारे में बताया जब कैप्टन हुक को पता चला कि पीटर ने उसके आदमियों को कैसे धोखा दिया है तो वह क्रोधित हो गया वह अपना बदला लेना चाहता था उसने वेंडी, जॉन और माइकल का अभरण कर लिया और उन्हें अपने एक जहास पर रखा जैसे ही पीटर को इसके बारे में पता चला, वह जहास पर पहुँच गया वह डेख पर पहुँचा और उसे फिंक दिया समुदरी डाकू जिन्होंने उसे रोकने की कोशिश की उन्होंने बच्चों को बचाया कैप्टन हुक और पीटर पैन के बीच गयंकर युद्ध हुआ कैप्टन हुक अपनी तलवार खीच कर पीटर पैन की गोर दोड़ा अपने पैरों पर तेजी से खड़े होकर पीटर पैन एक तरफ हट गए और हुक को धक्का दे दिया कैप्टन हुख पानी में गिर गए जहाँ एक मगरमच उन्हें खाने के लिए इंतजार तर रहा था हर कोई खुश था क्योंकि कैप्टन हुख हमेशा के लिए उनके जीवन से बाहर हो गया था विंडी, जॉन और माइकल के घर लोटने का समय हो गया था पीटर और टिंकर बेल उन्हें वापस लंदन ले गए खोए हुए बच्चे भी उनके साथ चले गए मिस्टर और मिसेस डार्लिंग ने उनका कर्मचोशी से स्वागत किया